Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा क्या आपको Musicproduction के लिए Laptop लेना चाहिए या फिर Desktop लेना चाहिए। अगर इन दोनों में से सिलेक्ट भी हो जाए तो AMD लेना चाहिए या फिर Intel लेना चाहिए। तो भाई साहब ये क्वेश्चन बार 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 घूमता रहता है। सो चलो इस वीडियो में इसके बारे में करते हैं बात। सो गाइस सबसे पहला जो पॉइंट है वो है Laptop लेना चाहिए या Desktop लेना चाहिए। सो इस चीज़ को करता हूँ क्लियर, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो मेरा मेन फोकस रहेगा वो रहेगा मेरा Musicproduction पे। सो प्लीज़ उसी तरीके से सोचना, अगर आप वीडियो एडिटिंग के लिए जा रहे हो तो स-, आपकी जो चॉइसेस हैं वो चेंज हो सकती हैं। तो चलो वापस Musicproduction पे आते हैं और बात करते हैं। अब Laptop या Desktop। सो अगर आप एक डीजे हो, आपको ट्रेवल करना होता है, सो आप एक Laptop परचेज करोगे। एंड अगर आप एक सिर्फ बेडरूम प्रोड्यूसर भी हो और अगर आप स्टूडेंट हो, आप अपने घर से बाहर रह रहे हो, पीजी में रह रहे हो, हॉस्टल में रह रहे हो, सो वहाँ पे भी आप एक Desktop को नहीं लेना प्रेफर करोगे, क्योंकि आप छुट्टियों होंगी, छुट्टियों में घर जाओगे एंड क्लासेस भी होंगी, आप बाहर जाओगे, सो PC का पता नहीं क्या हो सकता है और इधर से उधर बार बार आप PC को कैरी भी नहीं कर सकते हो। सो उस केस में आप परचेस करोगे एक Laptop. तो फिर भैया Desktop कौन परचेस करेगा, PC कौन परचेस करेगा? सो आप अपने घर में रहते हो, बेडरूम प्रोड्यूसर हो, आप जॉब कर रहे हो या फिर आप स्टूडेंट हो अभी, मतलब आप ये समझो आपका जो मेन काम है वो अभी घर में ही है, तीन चार पाँच साल तक आपको घर में रहना है, तो आपको लेना चाहिए PC. अब कहोगे यार, एक जो मैंने पहले वीडियो बनाई थी ना, तो वहाँ पे मैंने बोला था कि Laptop नहीं लेना चाहिए इतने हैवी काम के लिए। तो एक कमेंट आया था मुझे वहाँ पे, तो इतनी बड़ी जो कंपनीज हैं वो पागल हैं जो इतने एक्सपेंसिव लैपटॉप्स बना रही हैं। सो यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ आपको कि इतनी बड़ी जो कंपनीज हैं गेमिंग लैपटॉप्स भी बना रही हैं, लेकिन अगर आप उसको कंपेयर करोगे एक PC से तो वो उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। अगर आप एक पावरफुल Laptop लेते हो सो आप उसका मैक्स देखना कि वो कितने गीगाहर्ट्ज़ का है, वो उतने गीगाहर्ट्ज़ का नहीं होगा जितना एक PC होगा। आप ओवरक्लॉक कर सकते हो यार PC में, अ, आप कूलर ही इतना बड़ा लेते हो, मतलब अगर आप नॉर्मल जो सीपीयू फैन आता है उसकी अगर बात करोगे ना तो वो भी इतना बड़ा होता है यार। एंड Laptop, सो जितना आप यूज करोगे ना चीज को उतना वो हीट वो करेगी, हीट प्रोड्यूस करेगी। एंड हीट को कंट्रोल करने के लिए चाहिए होता है फैन, उसका कूलिंग सिस्टम। सो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो क्या एक Laptop में छोटा सा फैन इतनी हीट को कंट्रोल कर पाएगा। सो मेनली हीटिंग इश्यूज की वजह से ही वो इतने पावरफुल कंपेयर टू PC नहीं होते हैं। अब चलो आपको ये तो पता चल गया कि आपको Laptop लेना है या Desktop। अब बात आती है AMD के साथ जाएं या फिर Intel के साथ जाएं। भैया AMD बहुत अच्छा है, इतनी सारी कोर्स मिलती हैं, Intel कुछ कर ही नहीं रहा है, इतने महंगा आता है Intel, बेकार है Intel यार, इतना महंगा क्यों ले, इतने पैसों में तो इससे ज़्यादा परफॉर्मेंस हमें AMD दे रहा है, ऐसा ही सोचते हो ना आप। तो देखो, सबसे पहले ना Intel बुरी कंपनी है ना AMD इतनी बुरी कंपनी है, इतनी क्या बुरी कंपनी दोनों नहीं है। क्यों? अगर वो इतने महंगे प्रोडक्ट्स बना रही हैं, अगर आप छोटा प्रोडक्ट भी कोई लोगे तो पाँच छः हज़ार रुपये का आपका स्टार्टिंग सीपीयू होगा, तो पाँच छः हज़ार में भी क्या आप बेकार चीज़ लेना पसंद करोगे? नहीं ना। तो दोनों कंपनीज अच्छे प्रोडक्ट्स बना रही हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है आपके यूज़ पे, आपको क्या चाहिए और आपका काम क्या है, आपका काम किससे निकलेगा। थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए ना, चलो एक्सप्लेन करते हैं। अब यहाँ पे देखो, हर चीज़ के, चाहे वो सीपीयू हो या फिर वो कोई भी चीज़ हो इस दुनिया में, हर एक के अपने प्रोज हैं और कॉन्स हैं। हर एक चीज़ जो है वो इतनी परफेक्ट नहीं होती, इतनी क्या परफेक्ट नहीं होती है, चाहे वो इंसान हो चाहे वो कोई चीज़ हो। सो Intel के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं, AMD के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। अब यहाँ पे सबसे मेन चीज़ जो आती है वो आती है सीपीयू की जो क्लॉक स्पीड होती है वो। यहाँ पे जो कोर की आप स्पीड जैसे कहते हो ना गीगाहर्ट्ज में, उसकी बात कर रहा हूँ। Intel की आप देखोगे तो हमेशा ज्यादा होगी, AMD की एज कंपेयर टू Intel थोड़ी सी कम होती है। लेकिन अगर आप नंबर ऑफ कोर्स की बात करोगे तो वो AMD ज्यादा प्रोवाइड करवा देता है, Intel उतने प्रोवाइड नहीं करवाता है। अब यहाँ पे मैंने आपको पहले बोला था स्टार्टिंग में कि मेरा मेन फोकस रहेगा Musicproduction पे। सो देखो, Musicproduction में आपको स्पीड देखनी है, जो क्लॉक स्पीड है, एक सिंगल कोर जो सीपीयू की सिंगल कोर है उसकी परफॉर्मेंस देखनी है। क्यों? क्योंकि जो आपका Musicproduction है, आप देखते हो कि आप एक चेन में लगाते हो सारी चीजें, चीजें जो होती हैं वो इफेक्ट्स जो है वो चेन में लगाते हो एंड लेयरिंग भी करते हो, सो एक के बाद एक के बाद एक। तो ज्यादा जो डॉज होते हैं, DAWs होते हैं, चाहे वो कोई भी हो, वो सिंगल परफॉर्मेंस पे ज्यादा डिपेंड करते हैं, सिंगल कोर पे ज्यादा डिपेंड करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ वो सिंगल कोर पे डिपेंड करते हैं, प्लीज समझना, बहुत सारी चीजें होती हैं और भी कोर्स चाहिए होती है, सिर्फ सिंगल कोर से काम नहीं चलता है, लेकिन जितनी कोर की स्पीड तेज होगी ना उतना आपका काम फास्ट होगा। लेकिन उस सिंगल कोर के अलावा जो बाकी कोर्स होती है ना वो भी कहीं ना कहीं सपोर्ट करती हैं, लेकिन मेन जो फोकस होता है, मेन जो चीज वो देखता है एक डॉ, वो देखता है सिंगल कोर की स्पीड को, जो AMD थोड़ा सा कम प्रोवाइड करवाती है। अगर आपको Musicproduction में देखना है, मतलब Musicproduction के लिए अगर आप सिस्टम ले रहे हो या फिर Laptop ले रहे हो, जैसा आपका रिक्वायरमेंट हो, सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप हायर जो क्लॉक स्पीड है ना उससे वो आप लो, क्योंकि वो आपको ज़्यादा बेनिफिट करेगी रादर देन आप उसमें अगर AMD का कोई सीपीयू ले रहे हो, जैसे I think Ryzen 9 है, उसमें 12 कोर्स और 24 थ्रेड्स हैं, सो वो उतना आपका DAW use ही नहीं करेगा। अब मैं आपको चलो और AMD की भी बातें बता देता हूँ। AMD जो है उसमें कोर्स ज़्यादा है, नंबर ऑफ कोर्स ज़्यादा है, जो कि अगर आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हो, वीडियो का अगर आप प्रोडक्शन कर रहे हो, सो वहाँ पे प्रीमियर प्रो को यूज़ कर रहे हो, या फिर अगर आप और जितने भी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है, मेनली वीडियो का काम कर रहे हो, सो विजुअल्स का काम कर रहे हो, सो वहां पे आपका जो AMD है वो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। Intel उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएगा क्योंकि नंबर ऑफ कोर्स AMD के पास ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान में देने वाली है, अगर आप कंपेयर कर रहे हो ना तो सेम प्राइस की कैटेगरी को कंपेयर करा करो। ये नहीं आपने I three लिया उसके बाद आप AMD के सेवन से कंपेयर कर रहे हो, Ryzen seven से कंपेयर कर रहे हो, तो वो तो हुआ ही नहीं ना, वो कंपैरिजन ही नहीं हुआ। कंपैरिजन बिल्कुल सेम टू सेम आपको रखना है। Ryzen nine और साथ में आप I nine रख सकते हो, सो उन दोनों को कंपेयर कर सकते हो। इस टाइप से कंपेयर करोगे तो आपको जाना बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा। लाइव स्ट्रीमिंग है, क्या-क्या काम है, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उस पर डिपेंड करता है। सो टोटली आपका कॉल है, आपको देखना है कि आपको क्या करना है। अगर आप ज़्यादा कोर्स के साथ जाना चाहते हो जा सकते हो, लेकिन आप अपना यूज़ देखो, वहाँ पे आपका यूज़ क्या है। गेमिंग भी करोगे, म्यूजिक भी प्रोड्यूस करोगे, वीडियो एडिटिंग भी करोगे, AMD लो, परफेक्ट रहेगा, सस्ता भी पड़ेगा। और सस्ते की बात ना थोड़ा सा यहाँ पे अगर आप ओवरऑल देखोगे तो बहुत माइनर सा डिफरेंस होगा, ज़्यादा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर आप रैम की बात करते हो, सो Intel को रैम चाहिए होती है जो उसका स्पीड्स होती हैं इतनी ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं होती है Intel अगर आप यूज़ करते हो तो। वहाँ पे आप I think 26 megahertz या जो भी होती है 2400 मेगाहर्ट्ज़ वो यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आप AMD का प्रोसेसर यूज़ करते हो उसके साथ आपको जो रैम है वो भी अच्छी वाली चाहिए होगी, उसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो ज़्यादा अच्छी चाहिए होगी। जैसे कि अगर AMD की अगर आप पर्टिकुलरली बात कर रहे हो सो वहाँ पे आपको 3000 मेगाहर्ट्ज़, 3200 मेगाहर्ट्ज़ इसके साथ जाओगे तो बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी। हर चीज़ एक दूसरे पे डिपेंड करती है। सो, यहाँ पे अगर आप देखोगे रैम के प्राइसेस बढ़ गए, अगर सीपीयू के कम हो गए तो रैम के प्राइसेस बढ़ गए। तो ये पूरी चीज़ें देखना आपके ऊपर है, समझो अपना यूज समझो, दूसरे को मत देखो कि AMD अच्छा है Intel अच्छा है। मेरे हिसाब से Intel अच्छा था, मैंने Intel परचेज किया। इन फ्यूचर मैं प्लान कर रहा हूं अगर मेरा और बड़ा काम होता है सो मैं एक Ryzen बिल्ड भी बनाऊंगा, AMD बिल्ड भी बनाऊंगा, वो भी अप्रॉक्सीमेटली दो ढाई लाख का जा रहा है, उसमें इससे भी ज़्यादा अच्छा सामान लगाने का मेरा प्लान है। सो कंपनीज दोनों अच्छी हैं, अपनी आप रिक्वायरमेंट देखो किसके साथ जाना है और उसके बाद प्राइस कंपेयर करो। I three AMD का आपने Ryzen थर्ड ले लिया, देन उसमें कंपैरिजन किया, इस टाइप से करोगे तो ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा। आप सबसे पूछोगे, जितने लोगों से पूछोगे अलग-अलग चीज़ें बताएंगे, आप हो जाओगे कंफ्यूज और कंफ्यूजन में आप चीज़ ले लोगे गलत। सो आई होप मेरी ये बातें आपको समझ में आई हों और अच्छी लगी होंगी। वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, प्लस ये वीडियो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ सो that उन्हें भी कुछ नॉलेज मिल जाए। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट्स हैं या क्वेरीज हैं सो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मुझसे पूछ सकते हो। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।